दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सन उन्नीस सौ पैंसठ में रिलीज़ की गई फिल्मों के बारे में। अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ को बी आर चोपड़ा साहब ने रिलीज़ की अपनी फैमिली ड्रामा फिल्म Waqt.
<laughs> ये आपने कौन सी नई बात बताई है पंडित जी? शहर का बच्चा बच्चा जानता है कि केदारा सेठ मुरारी लाल की दुकान पर आटे की बोरियां ढोया करता था। क्यों भाई? ये मेरे हाथ पर नहीं लिखा हुआ है, ये मेरी पीठ पर लिखा हुआ है। देखिए।
साहिर लुधियानवी साहब के गीतों के संगीतकार थे रवि साहब।
तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान।
फिल्म के कलाकार थे बलराज साहनी साहब, सुनील दत्त, राजकुमार, शशि कपूर, रहमान साहब, साधना, शर्मिला टैगोर और अचला सचदेव साहिबा।
कहीं मेरे लाला जी को देखा तुमने? मैं ढूंढते ढूंढते थक गई हूँ, कहीं नहीं मिलते।
भैया कितनी दफा पूछोगे यही बात? कब से ढूंढ रही हो, कहीं होते तो मिल ना जाते।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में यश चोपड़ा साहब को बेस्ट डायरेक्टर का फिल्म फेयर मिला था।
भैया, मैं अपने लाला जी को ढूंढ रही हूँ, आपने कहीं देखा उन्हें?
देखा था बहन।
कहाँ है? आप मुझे उनके पास ले चलिए, मैं आपका एहसान नहीं भूलूंगी।
कहाँ ले चलूं बहन, अब लाला जी कहाँ मिलेंगे?
क्या कह रहे हैं, कहाँ है लाला जी?
मैंने उनके सर पर एक लोहे की कड़ी गिरती देखी, अब वो शायद इस दुनिया में नहीं।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में राजकुमार साहब को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का फिल्म फेयर दिया गया था।
मिस्टर बिंदा, राजा तो तुम हो, नाम के तो थे ही, अब काम के भी बन गए।
मेरे राजा होने का कौन सा सबूत मिल गया आपको? किसका मुंह भर दिया मोतियों से मैंने?
मित्तल का सुना है आजकल उसकी लड़की पे बड़ी नजर अनायत है आपकी, हार वापस कर दिया।
ये मेरा जाती मामला है।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में अख्तर मिर्जा साहब को बेस्ट स्टोरी का फिल्म फेयर मिला था।
तुम्हारा कोई मामला जाती नहीं, तुम जो लाते हो मेरी मिल्कियत है, तुम मेरी मिल्कियत हो, हर चीज मेरी मिल्कियत है।
हर चीज नहीं चिन्हो,
मैं तुम्हें सड़क से उठा के लाया था, भीख मांगा करते थे।
भीख नहीं चिन्हो इसे, ये काटा करता था।
जानते हो मुझे बातें पसंद नहीं, मेरे खिलाफ जाने का नतीजा मालूम है।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में अख्तर उल ईमान साहब को बेस्ट डायलॉग्स का फिल्म फेयर मिला था।
पागल मत बनो बलबीर।
ये बच्चों के खेलने की चीज नहीं, हाथ कट जाए तो खून निकल आता है।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में धर्म चोपड़ा साहब को बेस्ट सिनेमेटोग्राफर का फिल्म फेयर मिला।
राजा, तुमने कभी यह भी सोचा कि तुम में और मीना में कितना फासला है?
फासला कैसा?
तुम कानून के तोड़ने वाले, उसका बाप कानून का रखवाला। तुम एक बेनाम और बेखानदान आदमी और वो रईस और खानदानी।
फिल्म का बजट था एक करोड़ रुपए।
तुम चोर और वो जज। अब अगर तुम्हारा ये असली रूप उन्हें दिखाई दे गया, बस समझ लो फिर क्या हो सकता है।
मेरा असली रूप कौन दिखा सकता है उन्हें?
तुम्हारे करतूत।
इसीलिए ये काम छोड़ दिया है मैंने चुनाचे।
फिल्म पांच करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाकर Blockbuster रही थी।
तो जानते हो राजा, मुझे हीरों का कितना शौक है। और रानी साहिबा कल शहर में तशरीफ ला रही हैं, हीरों की कान है। ये काम सिर्फ राजा कर सकता है।
और राजा ना करे तो?
तो राजा, मैं जितनी मोहब्बत करता हूँ उतनी नफरत भी कर सकता हूँ।
मोहब्बत और नफरत सुना सेठ, जिनके अपने घर शीशे के हों वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंका करते।
एक जनवरी सन उन्नीस सौ पैंसठ को रॉबिन खेड़ा साहब ने पेश की अपनी रोमांटिक फिल्म जब जब फूल खिले।
Raja, she wants your house boat. ये आपका हाउस बोट मांगती है।
कितना किराया है इस हाउस बोट का?
ओनली फाइव हंड्रेड, सिर्फ पाँच सौ मैडम।
हम छह सौ देने के लिए तैयार हैं। सात सौ, आठ सौ, आखिर क्या लेना चाहते हो तुम?
पाँच सौ मीम साहब।
क्या कहा?
हाँ मीम साहब, सिर्फ पाँच सौ।
आनंद बख्शी के गीतों के संगीतकार थे कल्याण जी आनंद जी साहब।
परदेसियों से न अखियां मिलाना।
फिल्म जब जब फूल खिले के कलाकार थे शशि कपूर साहब, नंदा साहिबा, बेबी फरीदा, कमल कपूर, मृदुला, शम्मी और आगा साहब।
मीर साहब, ये हमारा ड्राइंग रूम है और ये ये हमारा किताब का लाइब्रेरी है मीर साहब। इसमें इसमें टैगोर है और शेक्सपियर और मुंशी प्रेमचंद है। बहुत अच्छा लोग है इसमें मीर साहब। और और, और वो मीर साहब हमारा रिकॉर्ड का लाइब्रेरी है, उसमें साइगल साहब है, मोहम्मद रफी साहब है और अपना क्या नाम है, लता मंगेशकर साहब भी है और, और बिलायती गाना भी है मीर साहब। अपना क्या नाम है अपना भाई का, एल सी प्रेस्ली साहब है और ये लोग सब है मीर साहब, सब लोग गाते हैं मीर साहब।
फिल्म का बजट था एक करोड़ दस लाख रुपए।
आ गया हमारा खत वक्त मिला।
हाँ साहब, खत तो वक्त मिला, मगर तुम वक्त नहीं आए। हम हाउस बोट दे दिए।
मगर क्यों
साहब? तुम दो दिन लेट आए ना।
लेकिन पिछले साल तो हम लोग बारह दिन देर से आया था।
साहब पिछले साल का बात और था, इस साल तो हाउस बोट दे दिए है।
समझ गया समझ गया।
फिल्म पाँच करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर Blockbuster रही थी।
हाउस बोट किसी लड़के को दिया है ना?
हाँ साहब, खूबसूरत है। हाँ साहब,
जवान है।
देखो साहब, हमारा मेहमान हमको जान से प्यारा होता है, हम अपना जान दे देगा मगर अपना मेहमान के बारे में ऊंचा नीचा नहीं सुन सकता। साहब साहब तुम दूसरा हाउस बोट देखो ना साहब, दूसरा हाउस बोट देखो ना, अल्लाह बख्श का हाउस बोट है साहब, हाउस बोट बहुत अच्छा है साहब। क्या साहब, सलाम साहब।
आठ जनवरी सन उन्नीस सौ पैंसठ को शंकर भट्ट साहब ने पेश की अपनी रोमांटिक फिल्म Himalaya ki god mein.
कौन है ये? अरे ये तो बेसुध है, मालूम होता शहद चुराने आया था। वो देखो छत्ता। ना ना ना, शहद चुराने नहीं आया, ये कोई शहर मालूम होता है। जरा ठहर तो। अरे बिटिया, ओ, किसने मारा है? अरे जरा ठहर, मैं देखती हूँ ये जिंदा है या मर गया। हाँ, धड़कन तो चल रही है ना? हाँ, धक धक कर रहा है। हाँ तो फिर जिंदा है, इसे घर लेके चले। हाँ चलो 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 चलो।
आनंद बख्शी और इंदिवर साहब के गीतों के संगीतकार थे कल्याण जी आनंद जी साहब।
चांद सी महबूबा हो मेरी कब, ऐसा मैंने सोचा था।
फिल्म Himalaya ki god mein के कलाकार थे मनोज कुमार, माला सेना, जयंत साहब, डेविड, शशिकला, सप्रू, अचला सचदेव और मुकरी साहब।
कितने दिन हुए? लो धुनी लो। मैं कहता हूँ हटाओ ये धुआं धुनी। अपमान, घोर अपमान, ये नहीं बच सकता। चलो बच्चा बुद्धिमान, चलो बाबा चलो।
बापू रोको, बापू भोगर बाबा को रोको, ये हमारे घर मरेगा तो पाप हमारे सर होगा।
अब कौन मुंह से रोकूं उन्हें?
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर अवार्ड्स में फिल्म Himalaya ki god mein को बेस्ट फिल्म का फिल्म फेयर मिला था।
सारा किया कराया चौपट कर दिया। अबे जब मैंने दो घंटे दिए तो तू कौन होता है एक घंटा और देने वाला? <laughs>
बाबा वो तो मैंने बिंदिया के कारण दिया था।
बुद्धिमान
बाबा, बुद्धू नहीं, बुद्धिमान।
बुद्धिमान का बच्चा।
फिल्म Himalaya ki god mein के एक गाने एक तू ना मिला के लिए लता मंगेशकर साहिबा को फिल्म फेयर पुरस्कार दिया गया था।
हाँ राम, अब क्या होगा? क्या होगा?
एक उपाय है।
क्या?
तुमने सुना होगा कि पारसा से पहले पांच साल रघुआ धोबी गोलाघर में बीमार हो गया था और उसका इलाज उसके नाती छबुआ ने यहाँ बाबा से लिया, तो तो उधर वो गोलाघर में अच्छा हो गया।
तो? अच्छा।
हाँ, अगर ये चपर कंजू का नाती संबंधी यहाँ हो तो इलाज हो सकता है।
लेकिन यहाँ इसका कौन है? कौन लेगा इसके बदले इलाज?
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर अवार्ड्स में प्रताप दवे साहब को बेस्ट एडिटर का फिल्म फेयर मिला था।
अब जी कैसा है बापू?
रात दिन की इतनी सेवा के बाद कौन बीमार रह सकता है?
सब भोगर बाबा की दवाई का असर है। हाँ, मैं अभी जाकर और दवाई पीकर आती हूँ, फिर देखना तुम एकदम अच्छे हो जाओगे। हाँ?
Himalaya ki god mein का बजट था एक करोड़ रुपए।
बोली नहीं, मेरा नाम तो फूलवा है।
<laughs> जानता हूँ, मगर तुम्हारे दवा पीने से मैं अच्छा हो जाऊँ ये कैसे हो सकता है?
हो सकता है, हो सकता है।
नहीं नहीं हो सकता।
फिल्म चार करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी।
तो फिर आओ। देखा बाबू, कितना अच्छा रेल है।
बहुत अच्छा, बैठ।
हम्म, पहले तुम।
अरे बैठो ना बाबा।
पहले तुम।
पहले तुम, लेडीज फर्स्ट।
क्या कहा? हाँ?
पंद्रह जनवरी सन उन्नीस सौ पैंसठ को रामानंद सागर साहब ने पेश की अपनी रोमांटिक फिल्म आरज़ू।
लाओ साबी, हम लोग उठा दीस।
छोड़ दे इसे, नहीं तो शोर मचा दूंगी।
अरे जालिम, कभी तो मोहब्बत का बात समझ दीस. यला कसम साबी, तुम हमारा मोहब्बत का यकीन नहीं कर दीस तो कल सवेरे ममदू का लाश इधर मिल दीस.
तो मर जाओ।
नहीं साबी, ऐसा यला कसम मत बोलो तुम। याला तूफान बोला या इलाही मिटना जांदी ददरे दिल। अरे या इलाही मिटना जांदी ददरे दिल।
हसरत जयपुरी साहब के गीतों के संगीतकार थे शंकर जयकिशन। आरज़ू के कलाकार थे साधना, राजेंद्र कुमार, फिरोज खान, नाजिमा, नाजिर हुसैन साहब।
हेलो
ममदू, नंबर तो ठीक है, क्या फिर मिला?
हेलो हेलो, अभी कौन है, बोलते क्यों नहीं? बाबूजी, ये क्या उन्नीस?
यार कोई और ही बोलता है,
न जाने कौन है, बोलता ही नहीं।
बाबूजी ऐसे भी तंग कर रहा होगा। सीताराम, ये फोन बाहर रख दो।
फिल्म का बजट था नब्बे लाख रुपए।
मालूम होता है लड़की नंबर गलत देगी भैया।
है तुमको बाबूजी, मोहब्बत में छोकरी झूठ नहीं बोल दी।
क्या हाँ।
हम नंबर मिलान दीस.
तुम?
हाँ बाबूजी, हम मामदू यला कसम मोहब्बत का यस मिलान दीस.
<laughs> ले भाई तू मिला ले।
नंबर बोल दीस बाबूजी।
हाँ बोलता हूँ।
फिल्म चार करोड़ रुपए कमाकर सुपर हिट रही थी।
दो पाँच तीन नौ।
खैर मैं देखती हूँ। हेलो
हेलो,
कौन है? मैं बोल रही हूँ, उषा।
उषा, मैं सरजू बोल रहा हूँ।
ओहो, तुम हो। सलमा, कहो कब आई?
सलमा? ये सलमा कौन है?
छह दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को नवकेतन ने रिलीज़ की अपनी रोमांटिक फिल्म guide.
अरे ये क्या आदमी बना, ठीक से खा, पहले हाथ मुंह तो धोआ।
गाड़ी आ रही है माँ।
अरे गाड़ियां तो आती जाती रहेंगी, कुछ दुकान के लिए भी सोचना है कि नहीं? एक बच्चे को हाथ दे रखिए, उजाड़ के रख देगा। बाप बेचारा मेहनत करता मर गया है कि बेटे के लिए दुकान छोड़ जाऊं और बेटे को guide बनने का भूत सवार।
माँ बम्बई से दिल्ली से कलकत्ता से मद्रास से सिंगापुर हांगकांग लंदन से न्यूयॉर्क रोम पेरिस से जो भी टूरिस्ट आता है स्टेशन पर उतर के क्या पूछता है? राजू guide कहाँ है? राजू guide आता हूँ माँ गफूर के लिए।
अरे अरे ठीक है राज।
शैलेंद्र साहब के गीतों के संगीतकार थे सचिन देव बर्मन साहब।
आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है।
फिल्म guide के कलाकार थे देव आनंद साहब, वहीदा रहमान, किशोर साहू, जागीरदार, लीला चिटनिस, अनवर हुसैन।
बस बस बस, गाड़ी का गला बैठ जाएगा यार। ये लीजिए तेरा हिस्सा। चल तो भला देखे स्टेशन कितनी देर में पहुंचाती है। क्या बोलता है, टैक्सी है तेरी?
फिल्म का बजट था पिचासी लाख रुपए।
पान खा कर देखिए साहब, सुपारी मैसूर की, पत्ता कलकत्ते का, कत्था बंबई का, चूना बीकानेर का।
पान न हुआ, राष्ट्रीय एकता हो गई।
सुनो राजू, तुम मेरे बेटे से काम बहुत लेते हो, तनख्वाह बहुत कम देते हो।
दस रुपए देता हूँ, बाहर उसे कौड़ी ना मिले, बल्कि तुमसे मुझे कुछ लेना चाहिए कि तुम्हारे आवारा लड़के को ठिकाने पर लगा के रखो।
फिल्म तीन करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
हिसाब दिखा।
राजू सर, आजकल लोग चीजें खरीदने कमाते हैं, मगर राजू guide का पता ज्यादा पूछते हैं।
दिलीप बेटे, अभी तुझे जिंदगी में बहुत कुछ सीखना है। आप हैरान होंगे कि इतने बड़े बड़े आलीशान महलों को छोड़कर मैं आपको यहाँ कैसे ले आया। It is very simple.
एक जनवरी सन उन्नीस सौ पैंसठ को एस हरदीप साहब ने पेश की अपनी रोमांटिक फिल्म जानवर।
हुजूर की नजर अब लखनऊ पर पड़ी है, लेकिन बरखुदार जरा संभल कर, कहीं ऐसा ना हो कि कोई रामपुरी चाकू लिए हुए हुजूर को कुर्च कर दे।
<laughs> बंदा परवर, अब के मुझे किसी रकीबे रूसिया का डर नहीं।
क्या कहा? रशिया का डर नहीं?
अबे ओ, रशिया नहीं, रकीबे रूसिया।
और हसरत के गीतों के संगीतकार थे शंकर जयकिशन साहब।
बात बढ़ी लाल छड़ी मैदान खड़ी, क्या खूब लड़ी क्या खूब लड़ी।
जानवर के कलाकार थे शम्मी कपूर साहब, रहमान, राजश्री, पृथ्वीराज कपूर, राजेंद्र नाथ और श्यामा साहिबा।
इसका मतलब है काले मुंह वाला दुश्मन, क्योंकि मेरी महबूबा अब तक कुंवारी है और मेरे इश्क में गिरफ्तार है। जी आदाब बजा लाता हूँ।
बात तो ठीक कहते हो।
फिल्म का बजट था पिछहत्तर लाख रुपए।
ये दोनों बड़े रंगीन मिजाज मालूम होते हैं।
मेरा नाम रंगीन नहीं सुबुतगीन है।
मैं तुम्हारे नाम की नहीं, तुम्हारे रंगीन मिजाजी की बात कर रही हूँ।
तुम जैसी हसीना को देखकर किसके मिजाज में रंगीनी नहीं आएगी।
बड़े मियाँ, मैं तो सिर्फ आपको रंगीन मिजाज समझ रही थी, लेकिन आप तो आशिक मिजाज निकले।
फिल्म तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी।
मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना था। मैं अपनी तीसरी महबूबा को क्या उम्दा उम्दा शेर सुनाया करता था, और एक मेरी ये नाखलफ औलाद है जिसको शेर व शायरी से कोई लगाव नहीं।
तेईस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ को वासु मेनन साहब ने पेश की फैमिली ड्रामा फिल्म खानदान।
घर के कामकाज में हाथ बटा दिया करेगी। अरे तूने ना कभी अकल की बात की है ना करेगी। ऐसी लड़की को घर में क्या लाना जो अपने माँ बाप को भी खा गई हो।
राधा, सच कहा था ना मैंने, जबान खुलते ही पटाखा छूटा।
सुन लिया आपने क्या कह रहा है आपका लाडला भतीजा?
राजेंद्र कृष्ण साहब के गीतों के संगीतकार थे रवि साहब।
नील गगन पर उड़ते बादल आ आ आ।
फिल्म खानदान के कलाकार थे सुनील दत्त साहब, नूतन, प्राण, ओम प्रकाश, ललिता पवार, मुमताज और सुलोचना लटकर साहिबा।
ओहो, क्या बच्चा है तू। तो यही चाहती है कि मेरी किस्मत में भी आधा पौना ही लिखा हो। ऐसे बच्चे को जन्म देने से अच्छा है कि माँ कंवारी रहे। अगर भूल से शादी हो भी जाए तो गले में रस्सी डालकर फांसी ले ले, फांसी।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में सुनील दत्त साहब को बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर मिला था।
भागवंती, कितने जमाने से ये फांसी का शब्द तुम्हारी जबान से सुन रहा हूँ, कभी तो इस पर अमल करके भी दिखा। सारी जिंदगी हंसता रहा हूँ, कभी रोने का मौका भी तो दे।
बस बस, मैं मर गई तो जिंदगी भर रोते रहोगे, रोते।
आ, वो दिन कब आएगा ये भी तो बता।
फिल्म का बजट था सत्तर लाख रुपए।
देख भागवंती, भगवान जो कुछ करता है सोच समझ कर करता है। उसने घोड़े को जन्म दिया तो वो जानता था कि ये सर फिरा है, इसलिए उसे सींग नहीं दिए। तू तो सूखी नदी है ही, अगर पार्वती के औलाद ना होती तो इस घर का नाम लेने वाला कौन होता?
फिल्म दो करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
ओहो, दो बेटे क्या पैदा कर दिए इसने, सबकी नजर में रानी बन बैठी है।
रानी नहीं महारानी कहो, महारानी। पार्वती, हमने इस लड़की को स्वीकार किया, आज से इसी घर में रहेगी।
दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एन एन सिप्पी साहब ने पेश की अपनी रहस्य और रोमांच से भरपूर फिल्म गुमनाम।
हेलो, मतलब तुम्हें एक और मौत का सर्टिफिकेट तैयार करना है।
हेलो,
We for victory. तुम फौरन वसीयत को सही जगह पर पहुंचा दो।
Okay boss.
Shailendra और हसरत के गीतों के संगीतकार थे शंकर जयकिशन साहब।
बदनाम है कोई।
फिल्म गुमनाम के कलाकार थे मनोज कुमार, नंदा, महमूद, प्राण, धूमल, मदनपुरी और तरुण बोस साहब।
इतने गौर से क्या पढ़ रहे हो?
ये डायरी है उन मुसाफिरों के नाम जो अपनी जिंदगी की आखिरी मंजिल पर आ पहुंचे। ये तहरीर है उनके नाम जो कल तक एक दूसरे के लिए अजनबी थे, मगर आज इस आखिरी सफर में एक दूसरे के साथी हैं।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर अवार्ड्स में एस एस सामिल साहब को फिल्म गुमनाम के बेस्ट आर्ट डायरेक्टर का फिल्म फेयर दिया गया था।
अब तक आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि आप सब एक साजिश का शिकार हो चुके हैं, और यह भी याद होगा आप सबको कि कोई आपकी साजिश का शिकार भी हुआ था। आज आप सब लोगों को जानबूझकर चुनकर यहाँ इकट्ठा किया गया है। आप सब खूनी हैं, मुजरिम हैं, गुनहगार हैं, और यहाँ आप सबको आपके गुनाहों की सजा देने के लिए बुलाया गया है, और वो सजा है
फिल्म गुमनाम का बजट था पैंसठ लाख रुपए।
बारी बारी आप सबकी मौत।
ये सब क्या मजाक है?
चिल्लाइएगा मत, घबराने से कोई फायदा नहीं।
फिल्म दो करोड़ साठ लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
यहाँ से बचकर निकलने का कोई रास्ता नहीं। जिस तरह हंसते हंसते आपने गुनाह किए, उसी तरह हंसते हंसते गुनाह की सजा के लिए भी तैयार हो जाइए।
हम इस तरह किसी की धमकी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। आखिर क्या तमाशा है? किसने ये साजिश की? कौन है वो? सामने।
तेरह नवंबर सन उन्नीस सौ पैंसठ को रमेश सिप्पी साहब ने पेश की अपनी रोमांटिक फिल्म मेरे सनम।
आओ कुमार, आओ, मिलो। आप ही हैं गोपाल दास। नमस्ते। नमस्ते। हिंदुस्तान के cotton king, chains of mill के मालिक। पेपर मिल कायम करने के सब इंतजाम मुकम्मल हो गए अंकल। खुशी की खबर यह है कि गवर्नमेंट, अरे गवर्नमेंट को
मजरूह सुल्तानपुरी साहब के गीतों के संगीतकार थे ओ पी नैयर साहब।
जाइए आप कहाँ जाएंगे।
फिल्म मेरे सनम के कलाकार थे विश्वजीत, आशा पारेख, मुमताज़, नाजिर हुसैन, राजेंद्र नाथ, धूमल और प्राण साहब।
ये लीजिए, ले लो ना।
ओ, मुझे पैसे मत दीजिए, ओ, मुझे शर्मिंदा कर रही हैं आप। ओ, Okay bye bye.
Bye bye.
मेरे सनम का बजट था साठ लाख रुपए।
फिल्म दो करोड़ पचास लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। छह मई सन उन्नीस सौ पैंसठ को पन्नालाल महेश्वरी साहब ने पेश की रोमांटिक ड्रामा फिल्म काजल।
बस शर्मा गई।
साहिर लुधियानवी साहब के गीतों के संगीतकार थे रविशंकर शर्मा साहब।
छू लेने दो नाजुक होठों को।
काजल के कलाकार थे धर्मेंद्र, राजकुमार, मीना कुमारी, पद्मिनी, हेलेन, जग, जागीरदार और दुर्गा खोटे साहिबा। फिल्म काजल के लेखक थे गुलशन नंदा साहब। फिल्म काजल के अभिनय के लिए उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में मीना कुमारी साहिबा को बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर मिला था।
सुना तुमने, राजेश कहता है कि भानु से शादी की सक्सेना हमारे घराने का क्या मिले।
कुंवर जी को ये सब पसंद होगा तभी तो आपसे आज्ञा मांग रहे हैं।
कौन होता है वो सब कुछ पसंद करने वाला?
आपका बेटा, आपका खून।
उन्नीस सौ छियासठ के फिल्म फेयर में राजेंद्र कृष्ण साहब को फिल्म के गीत तुम ही देवताओं के लिए बेस्ट लिरिसिस्ट का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। फिल्म का बजट था साठ लाख रुपए। फिल्म दो करोड़ चालीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
वाह, जय बजरंगबली, तो दुश्मन की अली। अरे मैं तो बजरंग दीवाना, मेरा दर्द न जाने को। बल्ली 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 बल्ली।
एक जनवरी सन उन्नीस सौ पैंसठ को मनोज कुमार साहब ने पेश की भगत सिंह के ऊपर आधारित फिल्म शहीद।
ये भी बूचड़खाने जा रही।
लंबा चाचा, लंबा चाचा।
फिल्म शहीद के गीत लिखे थे राम प्रसाद बिस्मिल साहब ने और संगीतकार थे प्रेम धवन साहब।
ऐ वतन ऐ वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जहाँ तक लुटा जाएंगे।
फिल्म शहीद के कलाकार थे मनोज कुमार साहब, कामिनी कौशल, प्रेम चोपड़ा, प्राण, मदनपुरी और निरूपा रॉय साहिबा।
मुझे आसफ अली कहते हैं।
आसफ अली साहब तशरीफ रखिए। माफ कीजिए, आपको पहचाना नहीं, पहले मुलाकात नहीं हुई।
मैंने तो आपको असेंबली हॉल में देखते ही पहचान लिया।
फरमाइए, यहाँ आने की कैसी तकलीफ?
जैसा कि मुझे आदेश मिला है तो आपके मुकदमे की पैरवी मैं करना चाहता हूँ।
फिल्म शहीद को तेरहवें नेशनल फिल्म्स अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था।
आप तो जानते हैं आसफ अली साहब, हम अदालत में बयान दे चुके हैं कि हम अपनी वकालत खुद करेंगे। और फिर वकील की जरूरत तो उसे होती है जो इस चार दीवारी से छुटकारा पाना चाहे। आप शायद नहीं जानते आसफ अली साहब, हमने अपने आप को गिरफ्तार इसलिए करवाया है कि हम जनता और सरकार से जो बातें वैसे नहीं कह सकते।
आप जो कुछ कहना चाहते हैं जरूर कहिए। मैं तो सिर्फ ये कहने आया हूँ, झूठे गवाह तैयार करके सरकार ने जो आपके लिए मौत का जाल बुना है, मुझे डर है कहीं आप लोग इसमें फंस न जाएं।
फिल्म शहीद का बजट था पचपन लाख रुपए।
हाँ, जब हॉल में बम फटा उस वक्त आप असेंबली हॉल के गेट पे थे?
जी हाँ।
बाहर वाले गेट पे?
जी हाँ।
बम के धमाके और गोलियों की आवाज सुनकर आप अंदर की तरफ भागे?
जी हाँ।
जब आप हॉल में दाखिल हुए तो ये लोग गोलियां चला रहे थे?
उधर क्या देख रहे हैं? मेरी बात का जवाब दीजिए। जब आप हॉल में दाखिल हुए ये लोग गोलियां चला रहे थे?
फिल्म दो करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
जी हाँ। वैसे बाहर वाले गेट और हॉल के दरमियान कितना फासला
जी का फासला
है? कितना? जितना मेरे और आपके दरमियान?
जी नहीं हुजूर, कम से कम पच्चीस तीस का फासला होगा।
आई सी। गोलियों की आवाज आपने बाहर सुनी और जब आप पच्चीस तीस दस का फासला तय करने के बाद मौका वारदात पे पहुंचे उस वक्त भी मुलजमान गोलियां चला रहे थे।
जी, जी हाँ।
Point to be noted my lord, इन लोगों ने गोलियों की आवाज बाहर भी सुनी और पच्चीस तीस दस का फासला तय करने के बाद जब ये हॉल में दाखिल हुए उस वक्त भी मुलजमान गोलियां चला रहे थे, जबकि इन्हीं लोगों के बयानात के मुताबिक मुलजमान ने सिर्फ दो दो गोलियां चलाई।
एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ को I S जौहर साहब ने रिलीज़ की अपनी comedy film Jauhar Mahmood in Goa.
मैं उनसे पूछ देखता हूँ। पीटर, चर्च का टेलीफोन नंबर क्या है? Two four nine seven sir. Two four nine seven. Hello, mother superior हैं?
जी मैं बोल रही हूँ, मगर आप?
गुड मॉर्निंग, मैं डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट पुलिस बोल रहा हूँ। यहाँ दो छोटे लड़के पकड़कर लाए गए हैं। मुझे उनकी जमानत लेने का हुक्म हुआ है। वो कहते हैं कि आप उनकी जमानत देंगे।
क्या नाम है उनका?
नाम? जी, उनका नाम राम और रहीम है। आपका बस कहना ही हमारे लिए काफी होगा।
आप उन्हें फौरन छोड़ दीजिए, मैं उनका जिम्मा लेती हूँ।
Thank you.
Film Goa के गीतकार थे कमर जलालाबादी और संगीतकार थे कल्याण जी आनंद जी।
ये दो दीवाने दिल के चले हैं देखो मिलके, ये दो दीवाने दिल के चले हैं देखो मिलके, चले हैं चले हैं चले हैं ससुराल, चले हैं चले हैं चले हैं ससुराल। ओ, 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 ओ,
के कलाकार थे I S Jauhar Mahmood, Sonia Sahni, Simi Sapru, Murad और सुलोचना लटकर साहिबा।
Where are you going, sir? Captain Peter. Yes. Hands up. क्या मतलब? कैप्टन पीटर अभी अभी यहां से गए। कौन हो तुम? I am Captain Peter, you idiot. Superintendent Alubakar को टेलीफोन करके पूछो। वो हम पूछेंगे। फिलहाल keep your hands up. All right.
Film का बजट था चालीस लाख रुपए।
Captain Peter reporting sir. ये कौन इनकलाब
फिल्म एक करोड़ साठ लाख रुपए कमाकर हिट रही थी।
हमारे बंगले पर पहुंचा। Rita.
Yes daddy.
Come in please.
Okay.
हेलो डैडी, हमने दूरबीन से देखा, बहुत ही खूबसूरत देश है।
Yes very good.
Yes daddy, it's lovely.
Rita, तुम इस ऑफिसर के साथ मोटर बोट में बंगले पर चली जाओ।
दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को अमरजीत साहब ने रिलीज़ की अपनी रोमांटिक फिल्म teen deviyan।
Good morning.
Good morning.
कहाँ काम करती?
Godrej and Boyce.
फिर तो आप मेरी बिल्कुल ही पड़ोसी हैं, इसलिए तो मैं मेरी म्यूजिकल स्टोर्स में काम करता हूँ।
मजरूह सुल्तानपुरी के गीतों के संगीतकार थे सचिन देव बर्मन साहब।
ऐसे तो ना देखो कि हमको नशा हो जाए।
फिल्म teen deviyan के कलाकार थे देव आनंद साहब, नंदा, कल्पना, सिम्मी, I S जौहर, सुलोचना और रशीद खान साहब।
ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत, कौन हो तुम बतलाओ, देर से कितनी दूर खड़ी हो और करीब आ जाओ।
वाह वाह, क्या
फिल्म का बजट था पैंतालीस लाख रुपए।
मैंने कल तुम्हारी क्या तनख्वाह मुकर्रर की?
ये तीन सौ रुपया माहवार।
तीन सौ पचास हो गई। तुमने कहा था तुमने ऐसे अच्छे गीत और भी लिखे हुए हैं, कहाँ है वो?
जी हाँ है, मेरे पास है जहाँ मैं रहता हूँ।
यहाँ लेके आओ। मैं खुद लेखक नहीं हूँ, मगर एक अच्छे लेखक की ऐसे ही कदर करता हूँ जैसे कि अपने साधों की। मेरे साधों में सिर्फ मस्ती संगीत की नहीं है, बल्कि पैसे की
फिल्म एक करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी।
भी है। मेरे पब्लिशर दोस्त, मैं तुम्हारी कविताओं की किताब उसे पब्लिश करवाऊंगा। तुम्हारा नाम होगा, मेरा दाम होगा, उधर दुनिया भड़केगी, इधर पैसा गड़केगा। करा कन करा कन करा कन।
अगर आप लोगों को मेरा काम अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अभी।